दोस्तो टीम इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पहले टी-20 मुकाबले में रोहित शर्मा और दिनेश कार्तिक के बीच एक बहुत ही मज़ेदार मोमेंट देखने को मिला जब रोहित शर्मा बहुत ही मज़ेदार तरीके से दिनेश कार्तिक को डार्ट रहे है औ उस्तो बात है आस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी के बारहवें ओवर की जब गेंदबाजी कर रहे थे हार्दिक पंडिया और बैटिंग कर रहे थे ग्लेन मैक्सवेल और बॉल ग्लेन मैक्सवेल के बल्ले से कट लगकर कीपिंग कर रहे दिनेश कार्तिक के पास जा पहुँची फिर रोहिच शर्मा ने दिनेश कार्तिक से डियारेस लेने पूछा जिसके बाद कार्तिक ने ये कहकर मना कर दिया कि बॉल बल्ले से नहीं लगकर गई मुझे कोई आवाज नहीं आई पर उसके बाद भी रोहिट शर्मा ने डियारेस ले लिया और डियारेस में साफ साफ दिखाई दिया कि बॉल बल्ले से लग कर गई है जिसके बाद रोहिट शर्मा डाटते हुए दिनेश कार्तिक के पास पहुँचे और जोर से उनका मूह दबा के ये बोला की कीपर होकर भी कुछ समझ नहीं आता क्या